हेलो रिवन गुड मॉर्निंग सभी को बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का आज के इस क्लास में यूनित नाइन जियोग्रफिकल टेक्णीक या फिर प्रेक्टिकल जियोग्रफिकल healthy ये next class है और आज हम डिसकस करेंगे टोपोग्राफिकल मैप जिने हम टोपो मैप या टोपोशीट भी कह सकते हैं और हिंदी में हम कहते हैं स्तला कृतिक मानचतर है आज की ग्लास का हमारा ये टॉपिक होगा हमने इस सिरीज शुरू करी है प्रैक्टिकल जियोग्रफी की जिसमें हम कंप्लीट प्रैक्टिकल जियोग्रफी को इसके चार अलग-अलग सबसेक्शन को जिसमें कार्टोग्राफी, रिमोट सेंसिंग, जियाइस, जिपीएस, अभी तक और यू वीडियो क्लियर आ रही है, गुड़ मॉर्णिंग, गुड़ मॉर्णिंग सभी को, और यू वीडियो के बारे में बताईए, क्लियर है, ओके, वेरी गुड, ये सिरीज आपको सभी टीचिंग एक्जाम में हेल्प करेगी, सबसे जो मुश्किल यूनिट है, वो यही है सबके लिए, और इसी को हम फ्री सेशन में डिस्कस कर रहे हैं, इसके PDF नोट्स भी आपको फ्री तॉर पर अविलेबल कराए जाएंगे, जोग्रफी विदंके टेलिग्राम से आप इसके नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं, क्लास के बाद, ठीक है, चलिए बढ बैच से आप जुड़ सकते हैं, इसका description में लिंक दिया गया है, इसके आप details देख सकते हैं, ठीक है, बाकि और भी details है, ब्रमास्ट बैच है, लक्ष बैच है, मंजल बैच है, इसके अलावा भी बाकी बैच है, इन सब की फीस भी सामने लिखी है, और या आप method 1 से या फिर से आप इनको देख सकते हैं, ठीक, और यह आपका channel है, अगर आप नए हैं, तो आप इससे जुड़ जाईए, playlist बनी हुई है, practical geography की, इसे आपको sequence में ही cover करना है, यह शब्द बहुत अच्छे से ध्यान रखिएगा, sequence, मैं paid classes में भी यही बात बोलता हूँ, और यह पूरी series paid classes की ही है, जो आपको free तौर पर provide की जा रही है, आपको sequence में cover करना है, हर वीडियो को, अगर आप बात में recording के form में भी देखते हैं, तो sequence break नहीं करेंगे, ठीक, description आप एक बार देख लीजिए, और paid classes से related, और भी demo वीडियो यहाँ पर available है, इन्हें भी आप देख सकते हैं, एक बार अगर playlist पर देखेंगे तो, इसके अलावा आप देखिए, यह हमारा free telegram channel है, paid नहीं है, free telegram channel है, जहाँ पर आपको classes के link, class related, कोई भी update, PDF notes, जो भी free PDF notes होते हैं, वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, इससे आप जरूर जुड़े, geography दंकित के नाम से सर्च करके या description में देख करके आप join कर सकते हैं, ठीक, तो चलिए आज का हमारा जो topic है, वो है topographical map, हम समझेंगे कि topographical map क्या होता है, इसमें क्या-क्या चीज़े आपको ध्यान रखनी है, यह देखिए जैसा आपके सामने यह topographical map है, कुछ इस प्रकार की sheet आपने जरूर देखी होगी, अपने graduation, post graduation के दौरान, और इस पर काम भी किया होगा, map trace किया होगा, इसी चीज़ को आज हम देखने वाले हैं, हमें इसको trace करके नहीं देखना है, यह बत आपको धियान रखनी है, हमें बस यह देखना होता है, कि exam में यहां से सवाल कैसे बूच सकता है, ठीक है, तो हमार तो मुख्य टारगेट ही ही है, UGC NetJRF के सभी exam, यह फिर teaching exam से related है, उन सभी में topographical map से जो भी सवाल आए, उसको आप आसानी से कर पाए, यह हमारा मुख्य उदेश है, और एक आपके understanding develop हो जाए, ठीक, यह topographical map जिसमें आपने देखा होगा, यहां पर इसके लिखा रहता है लेफ्ट में, आपर कवर्ण में, राइट में आप देखिए, इसकी sheet number लिखा रहता है, यहां पर कुछ conventional signs होते हैं, रूल चिन, किस के द्वारा क्या represent किया जा रहा है, अगर इसमें red color की line है, blue color की line है, dot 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 है, इन सब का क्या meaning है, वो यहां पर लिखा रहता है, ठीक है, elevation य आपने जरूर ट्रेस किया होगा, लेकिन इसके details क्या है, यह होता क्या है, इसको पूरा हम समझेंगे, यहां से exam में सवाल आया है, आगे भी आएगा, ठीक है, थोड़ी देर में शुरू करते हैं, उससे पहले आप इसको share कर दीजे, 5 मिनट का हम इंतजार करेंगे, 5-7 मिन कल मैंने टेलिग्राम पर एक पोल किया था, जिस मैं पूछा दा कि कौन-कौन लाइब सेशन जॉइन करेंगे, तो आप देखते हैं कि जुन्होंने यस बोला है, वो कितनी देर में आते हैं, है ना, जल्दी से बताई शेर कर दिया आपने, फिर थोड़ी देर में हम ओके, चलिए बढ़ते हैं टोपोग्राफिकल मैप की तरफ, जब हम स्केल के अकॉर्डिंग मैप का क्लासिफिकेशन देख रहे थे, तो उस समय पर भी आपने टोपोग्राफिकल शब्द सुना था, इसकेल के अकॉर्डिंग यानिकि कुछ लार्ज स्केल मैप होते हैं, टोपोग्राफिकल मैप आते हैं, स्मॉल स्केल मैप में आपका वॉल मैप आता है और एटलस मैप आता है, बागी सभी तो हम डिसकस कर चुके थे, टोपोग्राफिकल मैप भी हमने देखाता है कि ये लार्ज स्केल मैप है, और इतना लार्ज स्केल मैप ये होता है कि इसमे हमें कोई भी फिजिकल फीचर यह हुमन सेटिल्मेंट यह फिर चesa हमें यह आंदाजा हो जाता है कि यह सेटिलमेंट अगर हम किसी रिटिवर को देखते हैं मैप में तो हमें पता इसमें जो भी details show की जाती है, वो कुछ ना कुछ road चिन्नों के द्वारा conventional science के द्वारा represent की जाती है। इस topographical map को हम geometrics survey के द्वारा जो भी हमें data मिलता है, survey के द्वारा data प्राप्ट करते हैं फिर उसके बाद map पर represent किया जाता है, large scale map होता है, याद रखना, और यह जो geometric survey है, यह किसके द्वारा conduct किया जाता है, survey of India के द्वारा, यह बाद आप धिहान रखेंगे, अलग-अलग प्रकार की information को इसमें show करते हैं, इसमें सर्फ physical information show नहीं होती हैं, बलकि इसमें आपको जो man-made features हैं, उनको भी show किया जाता है, जैसे आप देखें, तो इसमें drainage system, इसमें relief feature, drainage system, natural vegetation, human settlement, transportation route, irrigation, और बाकी जो sociocultural elements हैं, उन सभी को show करते हैं, है न, उच्चावच का, और उच्चावच का representation करेंगे, अपवात अंत्र का, प्राकृतिक बनस्पती, मनुष्य के settlement है, transportation, परिवहन है, सचाई है, हर एक चीज इसमें show की जा सकती है, ठीक, अगर हम थोड़ा सा past में देखें, तो भारत का सबसे पहला, जो modern map तयार किया था, वो किस ने किया था, इन modern times, डी एन्विले, ये नाम याद रखना है, एक्जाम में question पूछा गया है, डी एन्विले ने एक authentic map compile किया था, compile करने का मतलब क्या है, जो अलग-अलग sources थे, उन सभी sources को वो बिखरे वे थे, map के, कुछ नाविकों के द्वारा, कुछ उसन से पहले जो scholar थे, उन्होंने study करके, जो भी चीज़े अपनी note down करी थी, उन सभी details को compile करके, एक authentic map तयार किया, इंडिया का, कब 1752 में, ये याद जो भी travelers ने अपने-पने routes तयार किये है, map पर, ठीक है, तो उन सभी को compile करके, ये authentic map तयार करते हैं, इंडिया का, 1752 में, फिर उसके बाद आगे चलके, 1767 में, British rulers, rulers, established हो जाते हैं, इन्होंने established किया, Survey of India को, इंडिया में, Survey of India को, establish किया गया, ठीक है, और उस समय पर, Major James Rennell को, First Surveyor General, establish किया गया, appoint किया गया, सबसे पहले Surveyor General, Major James Rennell, ठीक है, presently ये जो Survey of India है, इसका headquarter कहाँ पर है, देहरादून, उत्राखट में ही है, इनके बाद, Major James Rennell के बाद, Colonel William Lempton, 1802 में, George Everest, फिर इनको appointment किया गया, इनके बाद, Surveyor General of India, Lempton के बाद, George Everest, Everest वही जिनके नाम पर, Mount Everest का नाम पड़ा है, उन्होंने उसका सर्वे में एक important role play किया था, इस वज़े से, ठीक है, तो ये थोड़ी थोड़ी डिटेल है, जो आपको इस सलाकरतिक मांचितरों के बारे में, पता हो नहीं है, इसके बाद, जब हम map क देखते हैं, ये आपके सामने map दिख रहा है, तो इसमें कहां कहां पर क्या-क्या details लिखी होगी, एक ये top corner है, ये top है, ये इसका bottom है, right, left, तो इसके top left पर, top right पर क्या है, और इधर bottom में क्या है, इन सारी चीज़ों को थोड़ा सा देख लेना चाहिए, अगर हम इसके top margin प विभाजन से है, किस year का है, उस topo sheet का नाम क्या है, उसका magnetic declaration क्या है, इन सारी चीज़ों को, और उस topographical sheet का number क्या है, ये सारी detail इसके top margin पर लिखी होती है, अगर इसके आप left और right margin पर देखेंगे, तो आपको कुछ special information दिखाए देगे, कुछ reference number दिखाए देगे, ये reference number क्या है, अभी आप थोड़ी देर में समझ जाएंगे, जब हम इनको थोड़ा सा और detail में देखेंगे, जैसा आपको यहाँ पर ये दिखाए दे रहे हैं, तो ये reference number से, ये reference number आपको left right margin पर दिखाए देते हैं, ठीक है, किसी भी particular map में, अगर आप bottom पर देखेंगे, नीचे, इस सभी के symbols यहाँ पर show किये गए होते हैं, bottom में, नीचे, ठीक, वो transportation के हो सकते हैं, वो communication के हो सकते हैं, इसके अलाबा, वो mining हो सकता है, किसी जो भी details हमने show की है, यहाँ पर आप जितनी details देख रहे हैं, चाहे वो man-made structure है, चाहे वो natural structure है, उन सभी की details show की गई होती है, ठीक, bottom म information है, topographical map की, यह जो topographical map है, इस map को boxes बने वे निज़र आ रहे हुए, ठीक, topographical map का scale होता है, one is to one million, one million माने 10 लाग, one million means 10 लाग, इसलिए इसको million sheet भी कहते हैं, क्या कहते हैं, million sheet भी, क्योंकि topographical map, one is to one million scale पर बनाए गया map होता है, एक centimeter बराबर, एक million centimeter को यह represent करता है, ऐसे map को कहते हैं, topographical map, ठीक, फिर इसके sub division है, यह जो आपको एक box दिखाई दे रहा है, यह 4 degree अक्षांस और 4 degree देशांतर को represent कर रहा है, जो आपको यहाँ पर एक box दिखाई दे रहा है, यह 4 by 4 है, मतलब 4 degree latitude और 4 degree longitude को यह represent कर रहा है, 4 by 4 आप इसको कह सकते हैं, इस प्रकार कर, अब इसी के फिर odd division हो सकते हैं, जैसे देखिए यह एक box है, जिसे हम एक one million sheet पर यह बना हुआ है, इसी के आप division कर दीजे, फिर इसके odd division कर दीजे, तो इस प्रकार से यह map odd divide होते रहते हैं, इसी चीज़ को हमें अब देखना है, ओके, topographical map के बारे में थोड़ा सा और detail अगर हम देखें, तो survey of India ने अभी कुछ 2005 में एक नई map policy launch करी है, किस वज़े से हमें और ज्यादा information पर focus करना है, जो भी हम survey of India के द्वारा information provide की जा रही है, ठीक है, उसमें वो cost effective हो, reliable हो, उसकी quality बहुत ज्यादा अच्छी हो, geospatial data अच्छा हो, information उसमें और ज्यादा authentic हो, इन सभी चीजों को और ज्यादा बेहतर करने के लिए, survey of India के द्वारा new map policy launch के गई, कब 19 मई 2005 को, ठीक है, जिसमें इसके हर एक aspect पर ध्यान दिया गया, map के layout पर scheme of map क्या होनी चाहिए, referencing, इन सभी चीजों पर scale dimension, इन सपर correction किय जा गया है, ताकि जो information provide की जारी वो बहतर हो, तो इसी का paradigm यह है कि हम दो series में, map दो series में तयार किये जाते हैं, survey of India के द्वारा, एक DSM series के map होते हैं, और एक OSM series के map होते हैं, DSM यानि कि defense series map होते हैं, OSM यानि कि open series map होते हैं, नाम से देखो इस first है, open series के map जो open है, सबके लि map वो होंगे, जो military purposes के लिए इस्तेमाल की जाते हैं, यह सबके लिए accessible नहीं होंगे, अगर हम DSM series के map की बात करें, तो यह topographical map, यह average WGS 84 datum या polyconic UTM projection पर तयार किये जाते हैं, map को तयार करने के लिए scale projection और skills हैं, सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है, कौन-कौन से conventional signs हैं, तो projection का अगर हम बात करें, तो यह projection है, DSM map में का, ठीक है, और यह जो series के map होते हैं, only for defense and national security requirement के लिए इस्तेमाल किये जाते हैं, यह आम आदमी के लिए या फिर यह आम तोर पर हर एक को accessible नहीं होंगे, क्योंकि यह national security को, आप कह सकते हैं कि यह defense series के map होते हैं, तो जो army में, military में, कहीं पर हमें कुछ भी activities करनी है, तो उनके लिए यह accessible होंगे, क्यवल, ठीक, open series के map होंगे, यह UTM projection WGS 84 datum पर बनाए गए map होते हैं, यह unrestricted होते हैं, unrestricted है, यानि कि इसको आप, एक बार clearance मिल जाए कि हाई, इसमें ऐसी कोई information नहीं है, जिससे कोई परेशानी हो सकती है, आगे चल करके, जो national security है, उसको कोई खत्रा हो सकता है, अगर यह clearance एक बार मिल गई, तो फिर इनको कोई भी access कर सकता है, ठीक है, इसमें कोई ऐसी information नहीं हो सकती है, जो कि आगे चल के national security को vulnerable situation में, खत्रे में डाल सके, इसलिए यह open series के map है, तो यह दो तरीके के map, दो series के map, survey of India के द्वारा तयार किये जाते है, अब हमें समझना है million sheet को, कि यह topographical sheet क्या होती है, इसका division कैसे होता है, यहाँ तक सभी को बात समझ में आ गई, फटा-फट से बताइए, क्या यहाँ तक सभी को बात clear है, जल्दी से, clear, तब हम इसके आगे बढ़ें, अब हम इस chart को देखने वाले हैं, जो कि बहुत important chart है, इससे समझ रहा, ओके, very good, बहुत बढ़िया, देखिए, जो मैंने भी आपको एक box दिखाया था, यह जो box है, वो box यह है, ठीक है, जैसे आप यहाँ पर देखिए, बहुत सारे छोटे-छोटे boxes आपको दिख रहे हैं, एक box यह है, एक box यह है, इसमें कई सारे आपको छोटे-छोटे से, यह rectangular boxes निज़र आ रहे हैं, यह जो boxes हैं, यही million sheet है, यही क्या है, million sheet है, फिर उसका भी subdivision होगा, यह देखिए आप, यह एक box है, अब इसको अगर हम ध्यान से देखेंगे, तो तब हमें समझ में आ जाएगा, समझते चलना, और इन boxes के number होते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, ऐसे करके, तो ऐसे ही हमने 72 million sheet का एक example लिया है, map number 72, यानि कि उस box का number, जो मैंने आपको एक box दिखाया था, वो million sheet है, million sheet का मतलब 1 is 2, 1 million उसका scale है, 1 million यानि कि 10 लाग, ठीक, तो यह million sheet 72 है, ठीक, कैसे पता लगा कि यह million sheet है, पता ऐसे लगता है, कि यह 4 degree latitude को, और 4 degree longitude को, चार डिगरी अक्षान्स और 4 degree देशांतर को रप्रिजन करेगा, 20, 21, 22, 23, ठीक है, अच्छा, यह longitude को है, 21, और 20 degree north है, फिर इसके बाद, एक second, यह 80, 81, 82, 83, यह इसा है, वेट वेट, चार डिगरी latitude और 4 degree longitude को, यह represent करेगा, यह extension तो यही है, अभी यतना समझे देखिए, कि यह map number 72 है, million sheet, जिसके 16 subdivision है, 12 subdivision है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, मतलब इसके subdivision तो कितने भी हो सकते हैं, अच्छा, अभी यह 72, मैं इसलिए confused हो गया, क्योंकि यह million sheet है, इस एक million sheet का subdivision होगा, यह वाला subdivision है, वो next में है, नहीं, hard नहीं है, वो next में है, मैं यही से समझने लगा था उसको, यह एक million sheet है, यह सब के सब क्या है, यह अलग-अलग जो boxes आपको नज़र आ रहे है, 61, 62, फिर 63, 4, इस तरी के सफिर 71, 72, 73, फिर 77, 78, 79, यह सब है, तो हमने इस वाले million sheet को लिया हुआ है, 72, कहने का मतलब य है, यहाँ पर जो अलग-अलग, यह million sheet आपको नज़र आ रहे है, यह सब अलग-अलग boxes, suppose कि हमने उन में से यह box ले लिया, जिसका number है 72, क्या number है, 72, ठीक? अब इस 72 नमबर का हमें सब डिविजन देखना है, जब million sheet का division किया जाता है, तो उसे कहते हैं, degree sheet, क्या कहते हैं, degree sheet, और एक million sheet, 4 latitude और 4 longitude, 4 by 4 को represent करता है, कैसे यह देखें, 24, 25, 26, 27, 28, होगे, 1, 2, 3, 4, 4 latitude और 4 longitude को, 84, 85, 86, 87, 88, 1, 2, 3, 4, होगे 4 boxes, तो 4 by 4 latitude और longitude को यह represent करता है, एक million sheet, यह कौन से million sheet है, यह 72 नमबर की million sheet है, और इस एक million sheet के जब हमने 4-4 division कर दिये, तो यह total 16 boxes बन गए हैं, 16 subdivision हो गए हैं, एक million sheet के, जब हम degree sheet में division करते हैं, तो 16 degree sheet निकल के आती हैं, और इन सभी degree sheet को हम A से लेकर P तक capital letter में represent करते हैं, A, B, C, और यह भी ध्यान अकना कि यह series कैसे चल रही है, इस प्रकार से नहीं चल रही है, left to right, यह up to down, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, A से लेकर P तक total 16 इसके degree sheet में हमने division कर दिया हैं, एक million sheet का, अब इस degree sheet का हम यह वाला example ले लेते हैं, यह क्या है यह F, इस degree sheet है, अब हमने यहां पर 72 F लिखा है, इसका मतलब है, कि 72 million sheet का, यह F degree sheet है, तो इस F degree sheet को हम लेते हैं, और इसका भी subdivision कर देते हैं, अभी जो F degree sheet हमने लिया है, इसको हम दो तरीकों से divide कर सकते हैं, एक तो direction के according, और दूसरा, और छोटा subdivision हम कर सकते हैं, अगर हमने इस degree sheet को लिया, तो direction के according इसको, चार direction में divide कर देंगे, क्योंकि यह एक degree sheet है, यह एक latitude और एक longitude को represent करता है, जैसे 26 से 27 ता, के वहल एक ही का difference है, 26 degree north latitude, 27 degree north latitude, 45 degree east longitude, और 86 degree east longitude, इसके चार subdivision कर दिये, north east, north west, south west, south east, कर दिया, ठीक है, अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, 72 F, यह 72 million sheet है, इसका F division है, और north east, मतलब इस F में भी यह वाला section है, समझ रहें, या फिर आप इसको ऐसे divide कर सकते हैं, 15 degree sheet में, या 15 inch sheet भी आप इसको कह सकते हैं, आपने 72 million sheet का F division लिया, और इस F division के और 16 division कर दिये, देखे, 26 से लेकर 27 degree latitude, और 85 से लेकर 86 degree latitude, इसके 16 division कर दिये, तो इसका मतलब है कि हमने 26 से 27 के बीच में 4 division किये हैं, अगर आप 1 को 4 भाग में divide कर दें, इसका division 4 कर दें, तो 25 परसेंट आएगा, और एक degree से दूसरे degree के बीच का difference, 60 minute होता है, तो 60 को अगर आप 4 पार्ट में divide कर देंगे, तो 15 आएगा, तो 15 चोको 60, इसलिए ये 15 degree sheet है, 15 inch sheet है, बात समझ रहें, इसलिए ये क्या है, 15 inch sheet है, क्योंकि एक latitude से, दूसरे latitude का difference है, वो 60 minute होता है, तो इसलिए 4 division हो गए, तो ये 15 degree sheet, ऐसा ही, एक longitude से, दूसरे longitude के बीच का difference, 60 minute होता है, तो 4 division कर दिए, 15, 4, 60, इसका मतलब 15 inch sheet, ठीक, अब यहाँ पर आप numbers इसको represent करेंगे, million sheet के degree sheet का, 15 degree sheet को हम number से represent करेंगे, एक, दो, तीन, चार, नमबर भी देखो, इस तरीके से भढ़ रहा है, जैसे यहाँ पर, ये सिरी चल रही थी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, ठीक है, ये हो गया आपका एक division, बाकी ये special division भी होता है, और ज़्यादा division करते हैं, लेकिन ये आपके लिए ज़रूरी नहीं है, बस आपको इतना ही देखना है, पहले हमने क्या क्या, ये million sheet ली, हम इसको यहाँ पर बनाते भी चलेंगे, देखो, ये million sheet ली हमने, इस million sheet के हमने 16 division कर दिये, तो हमने क्या है क्या है, एक, दो, तीन, चार, ठीक है, इसमें समझें, फिर ऐसे ही, एक, ये हो गया दो, और ये हो गया तीन, और लास्ट में चार, ठीक, अब हमने इस F को लिया, इसको अलग से शो कर देते हैं, सपोज कि हम इस F का division और कर रहे हैं, ये पूरी sheet क्या है, इस पूरी sheet का नाम है, million sheet, और इस million sheet का ये वाला जो भाग है, F नाम जिसको दिया है, इसका नाम क्या है, F, ये होगी degree sheet, इस degree sheet के भी फिर solar subdivision है, एक, दो, तीन, चार, फिर ऐसे ही all division कर देंगे, अब इसका भी अगर हम एक भाग लेंगे, ये वाला भाग लिया हमने माल लिजे, ठीक, इसको भी कर देते हैं, सपोज कि हमने ये भाग लिया है, ये जो green color से आपको दिख रहा है, इस million sheet का वो 15 inch sheet है, बास समझ में आ गई सभी को, million sheet का subdivision, ये जो black color से ये आपका degree sheet है, और degree sheet के अंदर 15 degree sheet है, ठीक, क्या ये बात सभी को समझ में आ गई है, बताईए, जल्दी से, clear है सभी को बात, फटाफट comment कीजिए, ये जो हमने subdivision किया है, इस 15 degree sheet का, इसका division हम direction के according भी कर देते हैं, तो उसको हम quadrant sheet बोलते हैं, quadrant, ठीक है, quadrant का मतलब एक ही भाग को, चार में डिवाइट कर देना, quarter भाग, चौथाई भाग, लेकिन चौथाई में भी नहीं हमने 15 degree sheet डिवाइट कर दिया, तो फिर वो 16 division होंगे, एक से लेकिए 16 तर, ठीक है, clear है सभी को, समझ में आ गया, ओके, बाकिस सभी बताईए, एक मिनिट में मैं आता हूँ, झाल, तो, लेकिए 16 तर, जो एक रिवाइट कर दिवाइट कर दोनी हो, क्षाई में में आता है कि वो 19 तर, यह झाल, इसम जो 1 उक है, झाल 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 चलिए यहां तक आप सभी को समझ में आ गया अब आगे वड़ते हैं एक बार दुबार से एक बार रैपिट फायर इसका देख लेजिए सबसे पहले यह मिलियन शीट है इसका नंबर है 72 इसको हमने सिब डिविजन किया डिगरी शीट में जब हम मिलियन शीट का सब डिविजन करेंगे तो उसके 16 भाग बनेंगे 16 पार्ट हैं और एक मिलियन शीट 4 भाई 4 को रिप्रेजन करती है मतलब चार लेटिटीट चार लॉंगिटूट को इसके 16 डिविजन होगे डिगरी शीट के लाएगा और ए से लेके पी तक इसका नाम लिखा जाएगा ठीक माली जी हमने यह डिगरी शीट लिया इसको दो तरीकों से डिवाइड कर सकते हैं यह डिरेक्शन दिख रहा है आपको ठीक और अगर डिरेक्शन के अकौर्डिंग इसका डिविजन करें चार भाग में आएगा क्वाडरेंट शीट कहलाएगा नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ अगर आप चार 60 मिनट के यह 60 मिनट है यहां से लेकर के यहां तक इसको डिवाइड करेंगे आधा करेंगे 60 को कितना होगा 30 होगा तो यह एक जो भाग है 30 by 30 मिनट का है इसी 30 का और डिविजन कर दोगे तब यह 15 by 15 है 15 15 का है जो कि यहां पर है समझे पार और इसी डिगरी चीट का 15 इंच सीट में डिविजन करेंगे तो फिर यह एक से लेगे 16 तक सब डिविजन होगे अब यही चीज़ा आपको आगे लिखे भी मिलेगी जो लेयाउट है और यह ध्यान नखिएगा यह ओल्ड स्केल का लेयाउट है बाद में जो करेक्शन हुआ है 1990 तक वो यह यह वाला लेयाउट है इसके बाद 2005 से जो करेक्शन हुआ है मैं आपको बताया था न्यू मैप पॉलिसी आई थी 2005 में फिर यह वाला लेयाउट अब चल रहा है लेकिन वह पुराने वाले लेयाउट से भी सवाल पूछ लेते इस चीज़ का ध्यान रखना आप से ठीक है त यह ओल्ड स्केल है लेकिन पूछा यहां से जाता है इसका एक्सेंशन 4x4 होता है 4x4 का मतलब चार लैटिटूड चार लॉंगिटूड कांटूर इंटरवल फिट में है 500 फिट रिफरेंस के लिए आप देख सकते हो याद रखने की जरूरत नहीं है रिफरेंस तो कुछ भ डिगरी शीट या क्वाटर इंच शीट कहलाएगा यह वाला डिविजन है डिगरी शीट या क्वाटर इंच शीट कहलाएगा और इसका जो स्केल है वन इंच इस उपल टू फोर माइल होता है और यह एक बाई एक को रिप्रेजन करता है मतलब एक डिगरी लैटिटूड औ को represent कर 202 50 को say it today 500 oron यह त coaster करेंगी तीसरी 750 को और चौत ही 1000 आज़ेंग इनके बीच का यह इन्टरवल हो तक आमातलब करेंगा अब इसे लिडिजीट डिग्री और को सब्सक्राइब नेक्स आप देखेंगे इसी क्वाटर इंच या डिगरीज शीट को जो आपके सामने डिगरीज शीट है इसे हम 15 इंच शीट में भी डिवाइट कर सकते हैं जिसका स्केल वन इन्च इस तो वन माइल होता है यह 15 इंच को रिपजन करती है इसका कॉंट्रूर इंटरवल होता है और हाफ इंच शीट का यह आप स्केल एक्स्टेंशन थर्टी वाइट और कॉंट्रूर इंटरवल हंडेट याद रखेंगे हैं ठीक है और जो मेंट्रे की स्केल पर है यह तो हमने देखा था ठीक लेकिन अगर आप इसको मीटर में स्केल इम्पॉर्टेंट है एक्स्टेंशन और कॉंट्रूर इंटरवल हंडेट इंट इसका स्केल है और यह एक्साल दिया गया है और इसका इंटरबल भी दिया गया एक्जाम में एक्जेकली सवाल पूछते हैं इंपॉर्टन्ट है यहां से भी सवाल पूछ लेता है हाला कि वो दोनों ओल्ड है लेगिन फिर भी सवाल पूछता है जो न्यू मैप पॉलिसी वाला लेयाउट ओपन सिरीज अपका ही लेयाउट आपको पता होगा इसका प्रोजेक्शन भी आप देख सकते हैं जो पीछे बताया था आपको यह इसका एक्टेंशन है बिलियान इंच डिगरी शीट और 15 डिगरी शीट क्वाडरेंट शीट 3 डिगरी शीट इनका स्केल आपको यहां तक याद रखना ह बस क्वाडरेंट शीट था रेफरेंश याद रखने की ज़रूरत नहीं है बस एक्सेंशन पता हो इसकेल पता हो और उस नाम पता हो बस ठीक है क्या यहां तक सभी को क्लियर है बात किसी को कोई समस्या क्लियर है यह है टोपोग्राफिकल मैप उमिदे टोपोग्राफिकल मैप आपको आप समझ में आ गया होगा इस सरे लेटर थोड़ी थोड़ी डिटेल से और देख लेते इनको फिर उसके बाद यह टॉपिक आपका खतम हो जाएगा क्लियर है सभी को आपने इस सरे लेटर सवाल भी देखे होंगे कि यह स्केल दे दिया आपको और पूछा कि बताएए इसका कॉंट्र इंटरवल क्या है या फिर यह स्केल है इसका नाम क्या है टोपोग्राफिकल मैप में इन से सवाल पूछ लेता आपसे तो यह आपने देखे होंगे ज़र ब्रिटेन में यूरोप में और USGS मैप के एक्वेलेंट है अमेरिका में कि USGS पर जो मैप मिलते हैं तो वो टोपोग्राइफिएल मैप से कंपेरेबल है ठीक अब कि अच्छा इसके अलावा ब्रिटिश सर्वेयर ने इंडिया सब कॉंटिनेंट को और इसी लगीवी जो कंट्रीज हैं इराहन अफगानिस्तान तिबबत चाइना का कुछ पाल्ट है साउथ इस्ट एशिया है इन सबी को 106 मिलियन शीट में कवर किया था जो कि किस प्रोजेक्शन पर बनाए जाते हैं लेंबर्स को निकल और्थोमॉर्फिक प्रोजेक्शन एवरेस जेटम ठीक है इसके अलावा केवल इंडिया की बात करें तो इंडिया 39 मिलियन शीट में कवर होता है इतने मिलियन शीट को ये कवर करता है पूरे ग्लोब पर देखे 2222 के आसपास मिलियन शीट है ओपन सिरीज के जो मैप होते है ये नई लेयाउट पर बने हुए मैप है ये अविलिबल होते है अलग-अलग स्केल्स पर पूरी तरीके से डिजिटाइज मैप होते है नई मैप पॉलेसी के द्वारे इनका लेयाउट तयार किया गया है हर एक मिलियन शीट में 16 डिजिट होती है ए से लेके पी तक और एक डिजिट को दो तरीकों से डिवाइट किया जा सकता है पहला उसके डिरेक्शन के अकॉर्डिंग ठीक है तो चार क्वाडरिंट शीट हो सकती है और दूसरा इसको आप डिगरी के अकॉर्डिंग अक डिवाइट करें तो 16 इंच शीट आपको 16 मिलेंगी और इसको आप एक से लेके 16 तक नंबर असाइन करते हैं ठीक है यह बात में डिटेल भी लिखी गई है इसी के साथ आपका ही टोपोग्राफिकल मैप का चेप्टर होता है समात उमीद है आपको यह समझ में आ गया होगा किसी को आप कोई प्रॉब्लम नहीं होगी एक दो बार अगर आप रिविजन करेंगे इसका और आपको याद हो जाएगा पहली बार में समझ आएगा दूसरी बार में याद हो जाएगा तीसरी बार में जब नोट करेंगे तो फिर कंठस्ट हो जाएगा फिर नहीं भूलेंगे एक भार आप खुझ से इसको बना के देखना कैसे कैसे डिविजन किया गया है ठीक है क्लियर है सभी को किसी को कोई परिशानी, कोई दिक्कत ओके वेरी गुड क्लियर है, बहुत बढ़िया सभी को थेंक्यू सो मच, बाई बाई, टेक क्यार, धन्यवाद यादी नहीं होता, याद करने से होगा न, ऐसे थोड़ी न हो जाएगा याद अगर आप याद करने की कोशिस नहीं करोगे तो याद कैसे होगा, क्यों होगा याद टॉपिक आपसे डरता थोड़ी है, याद करना पड़ता है, बार बार, इसमें ऐसे क्या बात है आप एक घंटे में याद कर सकते हूं, मुझे दो नहीं लगता है, इसमें ऐसी कोई बड़ी बात है, अराम से याद हो सकता है, एक बार समझ में आ गया है फिर, अराम से बैठ के से, खटते रहो, याद हो जाएगा, बार बर प्रैक्टिस करो, ठीक है, थैंक्यू, बाई टेक केर,